इन बातों को ध्यान में रखते हुए आपको सिलेक्शन करना है सर रेगुलर या sol. अगर फैमिली कंडीशन ठीक नहीं है तो मैं स्टूडेंट को बोलूंगा सर sol करिए, या गर्ल्स है तो ncweb करिए, और अगर फैमिली कंडीशन अच्छी है तो मैं कहूंगा रेगुलर करिए और कुछ करने की ज्यादा जरूरत है नहीं। हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज हम इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं सर? आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि रेगुलर और कॉरेस्पॉन्डेंस, और कॉरेस्पॉन्डेंस में भी दो टाइप हैं हमारे, नॉन कॉलेज और आपका दूसरा है sol। तो काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि सर हम क्या करें, कॉरेस्पॉन्डेंस करें, sol करें, और गर्ल्स के लिए स्पेशली नॉन कॉलेज है। तो एक बार मैं थोड़ा सा आइडिया दे दूं आपको कि हम क्या पढ़, क्या समझने वाले हैं आज के टॉपिक्स में। तो सर रेगुलर की बात अगर हम करते हैं, सर अगर हम रेगुलर की बात करते हैं, अगर हम regular college की बात करते हैं तो regular college के अंदर आपका हर एक यूनिवर्सिटी अपने अलग-अलग कॉलेज असाइन करती है। और जैसे du की मैं बात कर रहा हूँ स्पेशली, du के अंदर खूब सारे कॉलेज है, जैसे आपका करोड़ीमल कॉलेज हो गया, खालसा कॉलेज हो गया, आपका श्री राम कॉलेज ऑफ कॉमर्स हो गया, ये हमारे सारे कॉलेजेस हैं और भी खूब सारे कॉलेजेस हैं। तो ये रेगुलर है। sol की बात करें तो sol के लिए कोई कॉलेज नहीं होता। sol का मतलब होता है आपका कि आपको, या कॉरेस्पॉन्डेंस भी बोलते हैं इसमें, इसका मतलब होता है आपको पढ़ने कहीं भी नहीं जाना, आप घर बैठ के पढ़िएगा। हाँ, sol वाले अपने टाइम टू टाइम पे अपना एक, अटेंडेंस, अटेंडेंस या फिर बोलते हैं क्लासेस स्टार्ट कर देते हैं, चाहे ऑनलाइन मोड में ऑफलाइन मोड में, आपकी इच्छा है जाए चाहे ना जाए। सर ncweb ये सिर्फ गर्ल्स के लिए है स्पेशली, और इसका कट ऑफ आता है और कट ऑफ के हिसाब से इसका एडमिशन भी होना होता है। सर ncweb के अंदर क्या होता है कि लड़कियों के लिए स्पेशली वुमेन कॉलेज है, नॉन कॉलेज यानी नॉन कॉलेज वुमेन्स कॉलेज के लिए बनाया गया है ये, स्पेशली जो गर्ल्स regular college नहीं कर पाती उनके लिए बनाया गया है। खास बात इसमें यह है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको प्रोग्राम के कोर्सेज मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ प्रोग्राम के कोर्सेज मिलेंगे, इसमें ऑनर्स नहीं होगा। अगर b.com की बात करें तो b.com प्रोग्राम ही होने वाला है। सर इसके अंदर ना अटेंडेंस जरूरी होता है, अटेंडेंस जरूरी है इसके अंदर, ठीक है। तो हम स्टेप बाय स्टेप एक एक चीजों पे चर्चा करेंगे, क्या इसमें कंपैरिजन है, क्या इसमें सिमिलैरिटी है, उन सारी बातों को देखते हुए आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं सर। चलिए सर, अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं सबसे पहले हम किन पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस करेंगे, हम सर किस पॉइंट्स के ऊपर डिस्कस करेंगे? तो नंबर वन हम डिस्कस करने वाले हैं सर कि एग्जाम कब होता है इसका, दोनों में रेगुलर का और sol का, दोनों के बीच में हम डिफरेंस देखेंगे कि सर एग्जाम कब होता है, क्या क्या सब्जेक्ट्स है, क्या sol और रेगुलर के सब्जेक्ट्स एक जैसे हैं, इसके बाद एग्जाम डेट्स कब आते हैं, दोनों के एग्जाम होते कब है, रिजल्ट कब आता है दोनों का, दोनों की डिग्री की वैल्यू, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क रहता है। ये सारी बातें आपका आपका प्लेसमेंट यानी आपकी जॉब किस तरीके से होगी, अटेंडेंस आपका कैसा होगा, असाइनमेंट कब देना है कब नहीं देना है, एक्स्ट्रा और कम्युनिकेशन, एक्स्ट्रा कोर्स, तो इन 10 बातों पे आज डिस्कस करेंगे। होपफुली आपको ये समझ में आएगा और हर एक चीज को हम इन डिटेल देखेंगे और तीनों के लिए देखेंगे, नॉन कॉलेज हो, sol हो, रेगुलर हो। पहले तो डिफरेंस आपको पता चल गया रेगुलर एंड नॉन कॉलेज, क्योंकि अभी बच्चों ने एडमिशन लिया है, एडमिशन का टाइम चल रहा है, regular college में एडमिशन ले रहे हैं, कुछ बच्चे कॉरेस्पॉन्डेंस में ले रहे हैं, तो शायद ये वीडियो आपको हेल्पफुल हो। थोड़ा लेट आया हूँ लेके, बट हाँ थोड़ी हेल्पफुल तो आपको होगी इस वीडियो की। तो सर अब हम अगर बात करते हैं सर, सबसे पहले बात करते हैं सब्जेक्ट्स की। अगर हम सब्जेक्ट्स की बात करें तो कौन से सब्जेक्ट्स क्या-क्या हैं जो कि हमें पढ़ने होंगे। तो मैं अगर regular college की बात करूं तो आपको कॉलेज के अंदर जाना होगा और कॉलेज के अंदर आपको बैठना होगा, अटेंडेंस भी देना होगा, सारी चीजें हैं, आपके खूब सारे कॉलेज हैं। और अगर मैं बात करता हूं सर सब्जेक्ट्स, तो सब्जेक्ट्स जो आपके सब्जेक्ट्स दो तरीके के हैं, एक सर कोर सब्जेक्ट है, एक सर आपके कौन से सब्जेक्ट्स हैं, कोर सब्जेक्ट है। कोर सब्जेक्ट की बात बोलें तो दोनों जगह पे आपके सेम रहने वाले हैं, चाहे sol में बच्चा हो चाहे आपका रेगुलर में बच्चा हो, कोर सब्जेक्ट दोनों जगह पे सेम होगा। एक होता है ऑप्शनल, ऑप्शनल के अंदर बहुत सारे इन्होंने कैटेगराइज करा हुआ है बेसिकली सब्जेक्ट्स में, जैसे कि आप अपने स्किल एनहांस एनहांसमेंट के बेसिस पे ले सकते हो, जनरल इलेक्टिव ले सकते हो, तो उसके हिसाब से। तो सर रेगुलर वालों का और sol वालों का दोनों का ये अलग-अलग होता है, दोनों का अलग-अलग होता है, डिफरेंट होता है। दोनों का क्या होगा सर, दोनों की अगर मैं बात करूं तो दोनों का डिफरेंट होगा ये, किसका सर, sol का और इसका। लेकिन इतना ज्यादा डिफरेंट नहीं होगा। हर कॉलेज, यानी मैं कहूं तो सब्जेक्ट एकदम सेम होने वाला है, लेकिन हर कॉलेज का अपना एक सिनेरियो है, उसके अकॉर्डिंग वो लेके चलेंगे। हर कॉलेज का एक अपना क्या है, सिनेरियो है। हो सकता है मे बी कि श्री राम कॉलेज का और sol का सिलेबस एक हो, हो सकता है राजधानी कॉलेज का और sol का सिलेबस अलग हो। तो ऐसा नहीं है कि हमेशा डिफरेंट होगा, वो कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करेगा। कुछ कॉलेजेस के हमारे बिल्कुल sol के जैसे सिलेबस होने वाले हैं, सारे के सारे sol हो चाहे ऑप्शनल हो, चाहे कोर तो सबका सेम ही रहेगा, कोई भी ऑप्शनल हो, और कुछ कॉलेजेस का डिफर करेगा। तो इसलिए मैंने एक सिंपल सा एक पॉइंट यहाँ पे मार्क कर दिया सर डिफरेंस का, ठीक है। तो ये आपको थोड़ी बहुत हेल्प करेगा वीडियो में। सेमेस्टर वन के बच्चों के लिए स्पेशली है, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी में, स्पेशली इसको टेक केयर कर रहा हूँ delhi university, और जब मैं कंपैरिजन बताऊंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। सर एक छोटी सी जानकारी देनी थी आपको कि हमने b.com प्रोग्राम का एक कोर्स लॉन्च कर दिया है और दिसंबर में आपके एग्जाम है, जो कि डेट शीट आ चुकी है ऑलमोस्ट, दिसंबर में एग्जाम है। तो b.com प्रोग्राम का बच्चा हो, ऑनर्स का बच्चा हो, इनफैक्ट आप मैं कहूं बीबीए का बच्चा, क्योंकि कॉरेस्पॉन्डेंस में भी बीबीए आ गया है, तो फ्रेश बैच स्टार्ट होने जा रहा है। कब से स्टार्ट होगा सर? सर ये 18 तारीख से स्टार्ट करने वाले हैं, 18 जुलाई से स्टार्ट करेंगे इसको हम, 18 जुलाई से स्टार्ट करेंगे। और 18 जुलाई से जो स्टार्ट करेंगे स्पेशल बैच होगा। इसके अंदर आपको क्या-क्या प्रोवाइडिंग होंगे, सारे नोट्स दिए जाएंगे, क्लास नोट्स दिए जाएंगे, सिलेबस होंगे, और आपके एग्जाम इंटरनल होते हैं। इंटरनल के लिए आपको जो regular college के बच्चे हैं पहले से ही आपके जो कॉलेज के अंदर चैप्टर आएंगे उसकी रिकॉर्डेड वीडियो जाएगी। फुल्ली लाइव क्लास होने वाला है यहाँ पे, और टाइमिंग रहेगी सर आपकी टीटीएस में सेवन टू नाइन की टाइमिंग रहेगी, फुल्ली लाइव क्लास रहेगा आपका। और कोर्स, पूरे कोर्स का प्राइस हमने अभी रजिस्ट्रेशन चल रहा है, पूरे कोर्स का प्राइस मात्र चार सौ उनचास है, पूरे चार सौ निन्यानवे रुपए है पूरे कोर्स का प्राइस है, ना कि मंथली फीस है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो ये बैच आने वाला है, एक छोटी सी जानकारी हमारे एप्लीकेशन पे, और साथ के साथ आप लैपटॉप पे भी इस क्लासेस को देख सकते हैं। delhi university के अपने सीनियर से पूछेंगे तो बहुत सारे बच्चे हमसे क्लासेस लेते हैं, तो होपफुली आपको हेल्प मिले। बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड सारी चीजें होंगी, एग्जाम में क्या आएगा नहीं आएगा, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। चलिए हम आगे डिस्कस करते हैं सर। अब हम आ जाते हैं सर किसके ऊपर सर, आ जाते हैं सर हम अटेंडेंस के ऊपर। अटेंडेंस की अगर हम बात करते हैं तो अटेंडेंस के दो आपके पैटर्न्स हैं। आपके अटेंडेंस की अगर हम बात करें तो दो पैटर्न है। क्या है सर अटेंडेंस में आपके रेगुलर और sol, और एक हम ले लेते हैं ncweb. रेगुलर में आपके अटेंडेंस होने बहुत जरूरी है, एटलीस्ट मिनिमम 75% अटेंडेंस होने चाहिए। अगर आपके regular college के अंदर 75% अटेंडेंस नहीं हुआ तो मे बी पॉसिबल है कि आपको कॉलेज के अंदर एग्जाम में बैठने ना दिया जाए। कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करेगा। ncweb में सेम है आपका, आपका अटेंडेंस होना चाहिए, लेकिन सर ncweb की क्लासेस जो होती है वो रेगुलर बेसिस पे नहीं होती। वीक में कुछ संडे, सैटरडे, और हर कॉलेज का अपना अलग-अलग करिकुलम होता है। जिस दिन छुट्टी होती है regular college की उस दिन ये क्लास को ऑर्गेनाइज करते हैं। sol की क्लासेस जो है वो संडे मैक्सिमम केस के अंदर संडे संडे ऑर्गेनाइज करते हैं, और एग्जाम की नीड लगती है तो वो रेगुलर भी कर देते हैं ऑर्गेनाइज, और ऑनलाइन मोड में भी रहते हैं। इसमें अटेंडेंस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है।
और आपको इसके अंदर कॉलेज जो अलॉट किया जाता है आप वहां पे कॉलेज में जाके अपनी एडमिशन ले सकते हैं। एक तरीके से एडमिशन इन द सेंस कि आप क्लासेस ले सकते हैं, ऐसा कोई अटेंडेंस का नहीं है। तो पहली बात सर, सबसे मेन डिफरेंस कि सर रेगुलर के अंदर अटेंडेंस चाहिए, आपको जाना पड़ेगा। अगर कोई स्टूडेंट सोच रहा है कि मैं जॉब भी कर लेता हूं और regular college कर लूं तो नॉट पॉसिबल, क्योंकि आपको वहां कॉलेज में प्रेजेंट होना पड़ेगा, अदरवाइज आपको एग्जामिनेशन में नहीं बैठने दिया जाएगा। सर दूसरी बात कर लेते हैं सर, दूसरा क्या है सर, असाइनमेंट। असाइनमेंट क्या होता है सर? असाइनमेंट हर कॉलेज वाले अपने असाइनमेंट देते हैं। दैट इज असाइनमेंट का मतलब हो गया कि आपको क्या काम करना है। तो मैं बात करता हूं regular college हो, चाहे आपका sol हो, चाहे आपका ncweb हो। असाइनमेंट की बात करूं तो असाइनमेंट regular college के अंदर भी होगा सर, ncweb में भी होगा और sol के अंदर होगा। अब नए सिलेबस के अकॉर्डिंगली तीनों कोर्सेज में असाइनमेंट कर दिए हैं। हो सकता है मे बी अदर यूनिवर्सिटी में कॉरेस्पॉन्डेंस के अंदर जहां पे आपको नहीं असाइनमेंट देना पड़ेगा, वहां पे सीधा एग्जाम होता हो। पेपर कितने का होगा सर? सेम आपके सेम पैटर्न रहेगा, सारी चीजें सेम रहेगा। सर sol के अंदर अभी फिलहाल असाइनमेंट ऑनलाइन बेसिस पे होते हैं। regular college के अंदर हर कॉलेज के अपने अपने असाइनमेंट होते हैं और हर कॉलेज के असाइनमेंट के अलग अपने स्कूल के हिसाब, अपने कॉलेज के हिसाब से हर प्रोफेसर अपना असाइनमेंट डिलीवर करता है, बच्चे को डिपॉजिट करना है। ncweb में भी कॉलेज टू कॉलेज डिफर होता है, यानी हर कॉलेज अपने आप को इंडिविजुअल मान के असाइनमेंट करवाते हैं, ऐसा नहीं कि फिक्स रहेगा। इसके बाद आगे आ जाते हैं सर एग्जाम डेट। अगर एग्जाम डेट की हम बात करें, एग्जाम डेट में रेगुलर की अगर हम बात करें और sol की बात करें तो रेगुलर का एग्जाम डेट अगर मैं बात करूं तो दोनों का लगभग लगभग मैक्सिमम केस के अंदर सेम रहता है। ऐसा नहीं कि रेगुलर का पहले एग्जाम हो जाएगा और ऐसा नहीं कि कॉरेस्पॉन्डेंस का बाद में एग्जाम होगा, बिल्कुल सेम डेट पे होता है। स्पेशली मैं b.com की अगर बात करूं, /ba वाले भी बच्चे हो सकते हैं, जो ऑनर्स के सब्जेक्ट्स हैं, जितने ऑनर्स के सब्जेक्ट हैं वो कॉरेस्पॉन्डेंस के और रेगुलर के सेम रहते हैं। ऑनर्स तो ncweb पे है नहीं। अब बात करते हैं सर ncweb में प्रोग्राम तो आ गया, प्रोग्राम का देखा गया है कि डेट शीट डिफर होता है मैक्सिमम, लेकिन इस बार जो एग्जाम होने वाला है सबका सेम है और ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, दो चार दिन का आगे पीछे होने वाला है। तो एग्जाम डेट तो लगभग लगभग सेम टाइम पे चलेगा, बिल्कुल जैसे कि आपका regular college का होता है। इसके बाद अगली हम बात करें सर एग्जाम किस तरीके से आता है। अगर मैं डिफिकल्टीज लेवल की बात करूं तो बिल्कुल सेम पैटर्न पे रेगुलर का हो, sol का हो और चाहे ncweb का हो, दोनों के सेम पैटर्न पे बिल्कुल एग्जाम आने वाले होते हैं, इसमें कोई चेंजेस नहीं रहता, बिल्कुल सेम पैटर्न पे एग्जाम होंगे। और इनफैक्ट कई बार तो क्वेश्चन पेपर भी एग्जैक्टली सेम होता है, इसमें आप डिफरेंस क्रिएट नहीं कर सकते एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा कि एग्जाम के अंदर किस तरीके से सारी चीजें रहने वाली है। और अब बात कर लेते हैं सर एग्जाम की, अगर हम बात कर ही रहे हैं तो साथ के साथ हम क्या देख लेते हैं सर, साथ के साथ रिजल्ट की अगर बात करें तो एक सब्जेक्ट्स का भी रह गया है, सब्जेक्ट्स दोनों के मैंने बता ही दिए सेम होते हैं। रिजल्ट की बात कर लेते हैं सर, रिजल्ट में डिफरेंस है, रेगुलर का रिजल्ट आपका ना पहले आ जाएगा और आपका sol या sol ncweb का भी रेगुलर के साथ आता है।
ncweb का भी रेगुलर के साथ आता है। sol का थोड़ा सा लेट आता है रिजल्ट, इसका कोई क्राइटेरिया नहीं है, जब लगता है दे देते हैं। लेकिन रेगुलर का एग्जाम देने के ठीक एक से दो महीने के अंदर, हार्डली डेढ़ महीने के अंदर आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है। sol का चार चार पांच पांच महीने भी हो जाते हैं रिजल्ट को आए हुए। ऐसा भी होता है कि आपका पहले सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया, आप दूसरे सेमेस्टर के अंदर शिफ्ट हो गए हो, आपके दूसरे सेमेस्टर का पेपर होने लग गया, तब भी आपको नहीं पता कि आप पहले सेमेस्टर में पास हो या फिर नहीं हो, ऐसा भी रहता है। तो थोड़ा सा ये ड्रॉबैक रहेगा कि जो बच्चे sol में जाएंगे, sol का रिजल्ट बहुत ज्यादा डिले रहता है। अब कहते हैं वैल्यू की बात, बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चंस रहता है कि सर क्या रेगुलर की डिग्री और कॉरेस्पॉन्डेंस की डिग्री क्या वैल्यूएबल है। मैं बात करता हूं कि हमारे जितने भी कोर्सेज, जितने भी आप जगह पे जाते हो, तो एक सिंपल सी बात कही जाती है कि आपको ग्रेजुएट होना है, आपको ग्रेजुएट होना है। और कहां से ग्रेजुएट होना है आपको? यूजीसी। यूजीसी कौन सा है हमारे? आपका यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, यानी जो यूजीसी के अंडर कवर्ड है यूनिवर्सिटी, चाहे कैसी भी यूनिवर्सिटी हो, उनकी डिग्री सेम ही मानी जाएगी, सेम रहेगा, बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। तो चाहे बच्चा रेगुलर से करे चाहे sol से करे, दोनों ही सिंपली ग्रेजुएट माने जाएंगे। चाहे आप इसके बाद कोई से भी एग्जाम देना चाहते हैं तो आप ग्रेजुएट माने जाओगे, ऐसे डिग्री में कोई डिफरेंशिएट नहीं है। हाँ, कुछ बच्चों का एक मिथ्य है कि सर अगर हम regular college से कर रहे हैं तो हमारी वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाएगी और कॉरेस्पॉन्डेंस से कर रहे हैं तो हमारी वैल्यू थोड़ी सी कम रहने वाली है। इसके बाद आगे बात करते हैं place of exam. Place of exam regular college के केस के अंदर आपके कॉलेज में ही एग्जाम होने वाले हैं, जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है उसी कॉलेज के अंदर एग्जाम हो जाएगा। और अगर मैं sol की बात करूं तो sol के अंदर आपका सेंटर पड़ेगा और ये सेंटर कहीं भी हो सकता है, मे भी हो सकता है कि sol की बिल्डिंग में हो या किसी कॉलेज में सेंटर दे सकते हैं। इनफैक्ट स्कूल के अंदर अगर उनको प्लेस मिलता है तो वहां पे भी एग्जामिनेशन सेंटर आपका दे दिया जाता है। ncweb के केस में, ncweb के केस में जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है उसी कॉलेज के अंदर आपका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ने वाला है, वो डिफर नहीं करेंगे। दूसरा, एक इग्नू का बहुत बड़ा ड्रॉबैक रहता है, कुछ बच्चे इग्नू के अंदर एडमिशन लेते हैं, वो भी एक तरीके से कॉरेस्पॉन्डेंस के ही पार्ट माना जाता है। तो इग्नू का एग्जाम का मैं थोड़ा सा क्राइटेरिया बता रहा हूँ, बहुत ही बेकार है, क्योंकि इसके इतने ज्यादा स्टूडेंट सिमिलर कोर्स के हर जगह नहीं होते, इनके कोर्स इतने मल्टीपल हैं कि इनको पॉसिबल ही नहीं है कि एग्जाम कंडक्ट करा रहे। इसमें ऐसा हो सकता है कि मान लेते हैं कॉमर्स के अंदर एक अकाउंट्स का एग्जाम आपका दिल्ली में हो रहा है, दूसरा बीएसटी का एग्जाम हरियाणा में होगा, तीसरा आपका यूपी में होगा, ऐसा भी होता है। तो मैं तो इग्नू को बिल्कुल बिल्कुल इग्नोर करने के लिए बोलूंगा कि भैया मत करिए, लेकिन जहां जिस स्टेट के अंदर अगर कोई कॉरेस्पॉन्डेंस का ऑप्शन नहीं है तो मात्र एक ही ऑप्शन बनता है सर, आपका इग्नू। तो एग्जाम सेंटर की बात करें, तो एग्जाम प्लेस की बात करें तो आपका सेम regular college में उसी कॉलेज में हो जाएगा, ncweb में भी उसी कॉलेज में हो जाएगा और sol के अंदर आपका डिफरेंस हो सकता है। इसके बाद कहते हैं एक्स्ट्रा कोर्स की बात करें, बहुत बच्चे जो हैं उनका एक माइंड में डाउट रहता है, सर हम एक्स्ट्रा कोर्स करेंगे जैसे chartered accountant, CMA, CS, government job या फिर अदर कोई कोर्सेज जैसे कंप्यूटर से रिलेटेड, तो क्या सर आप कॉलेज के साथ साथ एक्स्ट्रा कोर्स कर सकते हैं? तो मेरा आंसर होगा regular college के साथ बहुत बच्चे एक्स्ट्रा कोर्स यस कर भी सकते हैं और मैं कहूंगा नो। जैसे कि चार्टेड अकाउंटेंट के कोर्स में आपको दो साल का आर्टिकल करना पड़ता है, ऐसे ही आपको regular college भी जाना है और आर्टिकल दोनों पॉसिबल नहीं है। लेकिन कई बार हम कॉलेज में एप्लीकेशन दे देते हैं, प्रिंसिपल को बता देते हैं, तो कॉलेज वाले क्या करते हैं, हमें परमिट कर देते हैं कि ठीक है आप जाके अपना आर्टिकल कंप्लीट करिए, आप अपने पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। तो regular college के अंदर आर्टिकल जो है हमारा, regular college के अंदर सीए करना पॉसिबल भी हो सकता है और नो भी। सेम सीएमए का होगा, सेम सीएस का है। अल्टीमेटली मैं अगर कंक्लूजन बताऊं तो सर इसके साथ आप कोई एक्स्ट्रा कोर्स नहीं कर पाओगे जनरली, क्योंकि आपका सुबह आठ बजे का कॉलेज होगा और शाम को चार से पांच बजे तक घर आओगे। अटेंडेंस कंपलसरी है, छुट्टी कर नहीं सकते, तो एक्स्ट्रा कोर्स के लिए आपको टाइम नहीं मिलने वाला है। कुछ बच्चे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, जो भी करें एसएससी वगैरह, उसके लिए भी उसके लिए टाइम निकाला जा सकता है, क्योंकि जो बच्चा पढ़ने वाला है वो regular college करेगा और इवनिंग में इसके लिए टाइम निकाल सकता है। अदर कोर्सेज कंप्यूटर वगैरह तो मैं सजेस्ट करूंगा बच्चों को, जो बच्चा काम कर रहा है delhi university के साथ वो कोई बेसिक टैली वगैरह ना करे। जब आपको जॉब की जरूरत लगती है तो आप उससे ठीक तीन से चार महीने पहले करें, अदरवाइज आपको कोई ऐसा बेनिफिट नहीं मिलने वाला, भूल जाओगे सारी बातें। कम्युनिकेशन की बात करें तो regular college के अंदर एक सबसे मेन जो हमारा रहता है और sol के अंदर रहता है कि regular college में आपकी कम्युनिकेशन और थोड़ा सा लिविंग स्टैंडर्ड, आपका स्किल बढ़ जाता है, क्योंकि आप वहां पे एनवायरनमेंट में, ऐसे एनवायरनमेंट में जाते हो जहां पे बहुत सारे स्टूडेंट हैं और ऐसे स्टूडेंट हैं जो आपके साथ पढ़े हुए हैं वो भी है और कहीं हायर लेवल स्कूल पे पढ़े हैं वो भी है। तो उस सिचुएशन में आपका फ्रेंड सर्कल एक अच्छा बन जाता है, जो कि मैं गुड कहूंगा कि कॉलेज के अंदर, regular college के। लेकिन ये फ्रेंड सर्कल ना बहुत डेंजरस भी हो सकता है और अच्छा भी हो सकता है। अगर आपका फ्रेंड सर्कल बहुत अच्छा बनता है तो आप शायद regular college से बहुत आगे जा सकते हो, अगर आपका बेकार बनता है तो आपका करियर पूरा खराब भी हो सकता है। यहां पे मैं कम्युनिकेशन की बात करूं, वो स्टूडेंट को खुद डिपेंड करना पड़ता है कि वो किस तरीके से आस पड़ोस में, किस तरीके से अपने फ्रेंड सर्कल में है, तो उसका कम्युनिकेशन जनरली sol के स्टूडेंट की कम्युनिकेशन थोड़ी सी वीक होती है और regular college के थोड़े से फास्ट होता है। सेम जैसे प्राइवेट और सरकारी स्कूल की हम बात करें तो। तो ये सारा का सारा हमने डिस्कशन किया किस पॉइंट पे, आपका सारा का सारा पॉइंट था कि रेगुलर करें या फिर कॉरेस्पॉन्डेंस करें। इसके साथ साथ मैं कुछ एक और बात बता दूं कि आपका regular college के अंदर और जो sol का कॉलेज का है, एग्जाम डेट भी आपका sol वालों ने डेडलाइन दे दिया है इकतीस आपका अगस्त, ये डेडलाइन नहीं बढ़ाएंगे। 31 अगस्त तक आपको sol के अंदर एडमिशन ले लेना है। अगर आपने नहीं लिया तो आपका एडमिशन नहीं होगा। एनी केस, कोई भी केस हो जाए, नहीं लेंगे एडमिशन। लेकिन रेगुलर के अंदर आपके कट ऑफ के हिसाब से आपका एडमिशन चल रहा है। तो मैं कहना चाहूंगा, और sol वालों ने यह भी कहा है कि आप चाहो तो अपना एग्जाम कभी भी कैंसिल करा लो लेके सीट रिजर्व करके, और मात्र पांच सौ रुपए की आपकी फी लगेगी। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। तो आज था हमारा पूरा का पूरा कंपैरिजन। किसका कंपैरिजन था सर? सर था sol वर्सेस आपका रेगुलर या फिर ncweb। हमें क्या करना चाहिए? एंड में मैं कंक्लूजन कहूंगा। कंक्लूजन ये है कि सर जो बच्चा जिसके फैमिली बैकग्राउंड मान लेते हैं किसी के पेरेंट्स का फैक्ट्री है, किसी के पेरेंट्स का बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है, मैं उन बच्चों को सजेस्ट करना चाहूंगा regular college करिए और आगे एक्स्ट्रा एजुकेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। सीधा अपने फैमिली बिजनेस को आप आगे एक्सपेंड करिए, मात्र एक सोल्यूशन है। जो बच्चे बहुत ही लोअर बिलो द पुअर, अगर मान के चलें कि मिडिल क्लास फैमिली बहुत मुश्किल से पढ़ा पा रही है टेंथ ट्वेल्थ में भी, तो ऐसे बच्चों को regular college अवॉइड करना चाहिए, उसको कॉरेस्पॉन्डेंस से करना चाहिए, साथ के साथ कोई ना कोई जॉब करना चाहिए ताकि फैमिली को सपोर्ट कर पाए, और उसके साथ साथ अपने कोर्स के लिए भी पैसे को आपको एक्यूमुलेट इकट्ठा करना पड़ेगा ताकि कोई ऐसा कोर्स कर लो जो कि ग्रेजुएशन के बाद कर सकते हो, लाइक एमबीए कर सकते हो या फिर आप सीए सीएफए कुछ भी करना चाहो वो उसके बाद कर सकते हो। तो दोनों बच्चे ध्यान रखें, पॉकेट अलाउड करता है, दोस्तों के चक्कर में मत जाना, क्योंकि आप regular college जाओगे तो डेली का मिनिमम से मिनिमम आपका 100 से लेके 300 रुपए तक का खर्चा आएगा अगर आप कुछ नहीं करते तो। जाने आने का किराया और कुछ थोड़ा बहुत अगर आपने कॉलेज के अंदर एक्सपेंस कर दिया इधर उधर तो ये खर्चा होगा। साथ के साथ आपके क्लॉथिंग पे एक्सपेंस, साथ के साथ और आपका लिविंग स्टैंडर्ड पे एक्सपेंस बढ़ जाता है। और फीस भी regular college का कॉलेज टू कॉलेज डिफर करेगा, किसी कॉलेज की फीस पचास हजार रुपए है तो किसी कॉलेज की फीस तीस हजार रुपए है, लेकिन sol का नॉर्मल फीस है आपका आठ से दस हजार रुपए के बीच में आपका एडमिशन हो जाता है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए आपको सिलेक्शन करना है सर रेगुलर या sol। अगर फैमिली कंडीशन ठीक नहीं है तो मैं स्टूडेंट को बोलूंगा सर sol करिए, या गर्ल्स है तो ncweb करिए, और अगर फैमिली कंडीशन अच्छी है तो मैं कहूंगा रेगुलर करिए और कुछ करने की ज्यादा जरूरत है नहीं। दूसरी बात सर, हम regular college और sol college के अंदर अगर हम एडमिशन लेते हैं तो क्या हम regular college कर गलती से हमने एडमिशन ले लिया regular college में और फिर हम सोचते हैं कि सर यार गलती कर दी हमने, पेरेंट्स के बारे में सोचना चाहिए था, तो आपके पास du ऑप्शन देता है कि आप शिफ्ट कर सकते हो अपने आप को किसमें, sol में। और जितने आपने regular college के अंदर ईयर पास किए हैं उसके बाद ही आपके, मान लेते हैं एक साल आपने regular college कर लिया तो आपको सेकंड ईयर से sol में एडमिशन हो जाएगा। सेम अगर आपने sol के अंदर एडमिशन लिया है और आपको लगता है यार अब तो मेरी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक हो गई है, तो अगर आपके परसेंटेज अच्छे हैं तो उस किसी भी कॉलेज में प्रिंसिपल से जाके बात करके और उनसे पूछ के आप sol से रेगुलर में अपने आप को शिफ्ट करा सकते हैं। उसके लिए कोई कट ऑफ वगैरह की जरूरत नहीं होगी। बस सिर्फ और सिर्फ आपको उस कॉलेज के प्रिंसिपल से एक परमिशन लेना पड़ेगा कि हमें करना चाहिए या हमें एडमिशन चाहिए, आप दे सकते हैं, सीट अवेलेबल है तो वो दे देंगे इजीली। तो ये था पूरा का पूरा कंपैरिजन। आप अच्छे से देख के सोच समझ के एडमिशन लीजिए। sol के अंदर हर बच्चा एडमिशन करा ले जिनका के सीयूटी में नाम नहीं आया है। रीजन बीइंग, अगर सीयूटी में नाम आया हो तो आप कैंसिल करा सकते हैं। लास्ट लास्ट तक आपका sol के अंदर कैंसिल कराने का ऑप्शन गिवन है, तो इस बात का आप पूरा ध्यान रखिएगा कि किस तरीके से एडमिशन लेना है। कुछ बच्चे ना मिसगाइड भी हो जाते हैं सर, जैसे अदर यूनिवर्सिटी, और मैं सिंपल सी बात करूं, साइंस के जो स्टूडेंट है, तीन टाइप के स्टूडेंट है, साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स। आर्ट्स वाले स्टूडेंट जिस फील्ड में एक्सपर्ट है उसी को करें, दूसरे फील्ड में अगर जाएंगे तो आपका करियर खराब होगा। अच्छा तो मैंने कभी होते हुए देखा नहीं किसी का। कॉमर्स वाले जो स्टूडेंट हैं वो कॉमर्स फील्ड के अंदर ही जाए। अगर वो चाहते हैं, सोचते हैं कि यार कॉमर्स टफ था हम आर्ट्स में चले जाते हैं, तो वो आपके टेंथ में डिसीजन गलत था और आर्ट्स में जाके आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। जितना परेशान कॉमर्स में थे उससे ज्यादा परेशान आर्ट्स में हो जाओगे। साइंस वाले स्टूडेंट के पास ऑप्शन ही नहीं होता कॉरेस्पॉन्डेंस के लिए, वो सिर्फ regular college कर सकते हैं, तो वो मे भी अपने अकॉर्डिंगली कॉमर्स, आर्ट्स कुछ भी ले सकते हैं। तो होपफुली आपको सारी बातें मैंने क्लियर कर दिया है। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम देख लेंगे कि कोर्सेज कौन से हमारे इंपॉर्टेंट है जो कि हमें कॉलेज के साथ-साथ करना चाहिए।